ग्रास कार्प को क्या खिलाते हो? आज का मेरा सवाल है। आप लोग अनेकों सवाल पूछते रहते हैं कमेंट के माध्यम से, सबका जवाब हम देने का कोशिश करते हैं। आज मैं आपसे एक सवाल पूछ रहा हूँ, ग्रास कार्प को क्या खिलाते हैं? जवाब मन में सोच लीजिए और कमेंट करके दीजिएगा। दोस्तों स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल FISH farming पर। आज हम एक बेहतरीन वीडियो आपके लिए लेकर के आए हैं, जानकारी युक्त वीडियो है। वीडियो को संपूर्ण देखें और जो हम सवाल किए हैं उसका जवाब कमेंट करके अवश्य दें। और ग्रास कार्प के भोजन के संबंध में हम कुछ सवाल आपसे पूछने जा रहे हैं और आप कमेंट के माध्यम से जवाब देंगे और हम इस वीडियो के माध्यम से आपको जवाब देंगे। क्या खिला करके आप अपने ग्रास कार्प मछली का बढ़वार बहुत ही अच्छी तरह से ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। जैसा कि मेरा सवाल है, ग्रास कार्प को आप क्या खिलाते हो? और एक और सवाल है जिसका भी जवाब आप देंगे, मल्टी लेयर फार्मिंग क्या है? मल्टी लेयर फार्मिंग क्या है, इसके बारे में भी आप कमेंट करके बताएंगे, नहीं तो हम तो अभी बताने जा ही रहे हैं। पहला सवाल है, ग्रास कार्प को क्या खिलाते हो कि छः महीने में एक किलो हो जाती है। अगर आपकी मछलियाँ छः महीने में ग्रास कार्प एक किलो नहीं होती हैं तो हम जो बताने जा रहे हैं उसको खिलाइए और छः महीने में एक किलो कीजिए। पहला नंबर है कि जो भी भोजन आप, आप आईएमसी को कराते हैं वह भोजन आप ग्रास कार्प को करा सकते हैं। क्योंकि जब भी आप machli_palan करते हैं तो अपने तालाब में मल्टी लेयर फार्मिंग करते हैं, यानी तालाब के ऊपरी सतह के लिए मछलियों को डालते हैं, बीच वाले सतह के लिए मछलियों को डालते हैं और निचली सतह के लिए मछलियों को डालते हैं। तो ऐसा नहीं है कि ऊपरी के लिए कुछ और दाना आप देते हैं और भोजन देते हैं, बीच के लिए दूसरा भोजन देते हैं और नीचे जो मछलियाँ रहती हैं उनके लिए अलग तरह का भोजन देते हैं। तो जैसे आप आईएमसी का पालन कर रहे हैं, मल्टी लेयर फार्मिंग कर रहे हैं, इसी को हम मल्टी लेयर कर रहे फार्मिंग कहते हैं। ऊपरी सतह के लिए एक मछली, बीच के लिए दूसरी मछली और नीचे के लिए तीसरी मछली का पालन करते हैं। जैसे ऊपरी के लिए आप कतला का पालन करते हैं, बीच के लिए रोहू मछली का बीज डालते हैं, नीचे के लिए आप मृगल मछली का बीज डालते हैं। उसके बाद ऊपरी लेयर के लिए आप सिल्वर कार्प को डाल देते हैं, बीच के लिए ग्रास कार्प को डालते हैं और नीचे के लिए कॉमन कार्प को डालते हैं। तो इन सारी मछलियों को जो भी आप फैक्ट्री मेड फीड देते हैं या होम मेड फीड देते हैं दोस्तों, उसके अलावा जो मेरा आज का सवाल था, जो हम आपसे पूछे थे कि ग्रास कार्प को क्या खिलाते हैं, ये भोजन तो आप खिला रहे हैं आईएमसी के लिए, तो हो सकता है ग्रास कार्प भी खाती होगी, अवश्य ही खाती होगी। उसके अलावा जो ग्रास कार्प का प्रिय भोजन है वह है आपका जलीय पौधा। जल में आपके तालाब में जो छोटे-छोटे पौधे रहते हैं, प्लवक रहते हैं, ये सबको ग्रास कार्प बड़े ही आराम से खाती है। जो आप उसको नहीं खिलाते हैं वो अपने आप उपलब्ध होता है तो खा लेती है और ग्रोथ करती है। लेकिन आपको आठ महीने में अगर एक के जी लेना है तो आपको उसके भोजन पर विशेष ध्यान देना पड़ेगा, अगर अभी तक आप नहीं दे रहे हैं तो। तो चलिए हम बताते हैं क्या सब देना है आपको। नंबर एक में केले का पत्ता हर जगह उपलब्ध होता है।
नंबर दो में ठंडी के सीज़न में जिस समय गोभी मार्केट में उपलब्ध रहता है उस समय गोभी के पत्ता, एक एजोला आता है, एजोला को देंगे आप। उसके बाद हर जगह उपलब्ध होगा बांस का पत्ता, ठंडी के दिनों में उपलब्ध रहता है, गेहूं के खेत में मिल जाता है बथुआ। और जो भी जिस तरह का भी घास आपको उपलब्ध हो, लगभग लगभग सारे घासों को ग्रास कार्प मछली बड़े ही चाव से खाती है। और दोस्तों जितना विकास फैक्ट्री मेड फीड से नहीं होता है, आपके होम मेड यानी सरसों की खली, राइस बरान से नहीं होता है, उससे कई गुना अधिक ये जो प्राकृतिक तरह का भोजन है, जो हरा चारा है, इससे आपकी ग्रास कार्प मछलियों का बढ़वार होता है। यह देने से उचित मात्रा में अगर आप देते हैं तो आपकी मछलियाँ अवश्य आठ महीने में एक के जी साइज का हो जाएगा दोस्तों। तो आप जो भी हम बताए हैं इसके अनुसार लागत नहीं लगने वाला है, कम लागत में अच्छा प्रॉफिट होगा। इसका व्यवस्था करके, हरे चारे का व्यवस्था करके, केले का पत्ता, गोभी का पत्ता, एजोला, बांस का पत्ता, बथुआ जो ठंडी में मिलेगा, गेहूं के खेत में मिल जाएगा, किसी भी तरह का घास हो उसको आप खिलाएं अपने मछलियों को, बहुत अच्छा ग्रोथ होगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।